हेलो एवरीवन, मैं कल्पना अपने चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए देखते हैं कहाँ से देखना था हमें। हम लोग चैप्टर देख रहे थे, एनसीईआरटी हिस्ट्री का आपका पूरा सीरीज चल रहा है, है ना, जिसका हम फर्स्ट चैप्टर कर चुके हैं और ये हमारा सेकंड चैप्टर था, जिसका हम फर्स्ट चैप्टर पूरा कर चुके हैं। ये हमारा सेकंड चैप्टर था। चलिए इसको एक बार देख लेते हैं, है ना, ताकि आपको क्लियर हो जाए कौन सा चैप्टर। देखिए इसका फर्स्ट पार्ट हम लोग देख चुके हैं, राजा राजा किसान और नगर, आरंभिक राज और अर्थव्यवस्था। सो इसका फर्स्ट पार्ट हम लोग कर चुके हैं। आज हमें इसका सेकंड पार्ट देखना है, तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। कहाँ से देखना है? पांचवें पॉइंट से देखना था। एक आरंभिक साम्राज्य आपका हो चुका था और इसके बाद बात करें तो राजधर्म के नवीन सिद्धांत भी आपके हो चुके थे। और देखिए बदलता हुआ देहात हमें देखना था। रा-, जनता में राजा की छवि कैसी थी, है ना, तो इस चीज़ को जानना बहुत ज़रूरी है कि जो जनता है राजा से, राजा को पसंद करती थी या फिर राजा जो है जनता का ख्याल रखता था या नहीं, ये सब चीज़ें देखने को मिलेंगी इसमें। राजाओं के बारे में प्रजा क्या सोचती थी? स्वाभाविक है कि अभिलेखों में सही जवाब नहीं मिलते हैं। अभिलेख किसने लिखवाए भाई? सेंस लगाई, अभिलेख किसने लिखवाए? राजा ने। तो राजा अपनी बुराई उसमें क्यों लिखवाएगा? सीधी सी बात है ना, जनता ने तो लिखवाया नहीं अभिलेख कि राजा उसमें बता दे अरे जनता तो मुझे गालियां देती थी, ऐसा तो लिखवा नहीं सकता राजा। क्या बताएगा? मैं अपनी जनता का बहुत ख्याल रखता हूँ, जनता मुझे बहुत प्रिय है, इस प्रकार से लिखवाया होगा राजा ने, है ना। देखिए वस्तुतः साधारण जनता द्वारा राजाओं के बारे में अपने विचारों और अनुभव के विवरण कम ही छोड़े गए हैं। जनता का हमें कुछ पता नहीं होगा। जैसे आज की अगर आप बात करें तो आज आप बड़े-बड़े लोगों के बारे में जानकारियाँ मिलती हैं, मिलती हैं ना। जैसे कोरोना काल में अगर कोई सुपरस्टार ख़त्म हो गया या कोई ऐसा परिचित व्यक्ति ख़त्म हुआ कि जिसको बहुत मतलब दुनिया जानती है, जिस पूरे इंडिया जानता है मान लो, है ना, तो उस व्यक्ति के बारे में आपको जगह जगह न्यूज़ मिलेंगी। लेकिन आम जनता का कुछ अता पता है आपको कि एक दिन में लाखों लोग मरे जब, हजारों लोग मरे जब कोरोना में, तो नहीं पता ना कि किसकी लाश कहाँ पड़ी हुई है। तो वही चीज़ थी कि जनता का कैसा, जनता का स्वभाव राजा के प्रति कैसा था, इस चीज़ का विवरण बहुत कम मिला। फिर भी इतिहासकारों ने इसका निराकरण करने का प्रयास किया। उदाहरण के तौर पर जातक और पंचतंत्र जैसे ग्रंथों में बड़े कथाओं की समीक्षा करके इतिहासकारों ने पता लगाया कि इनमें से अनेक कथाओं के स्रोत मौखिक किस्से कहानियां हैं, जिन्हें बाद में लिपिबद्ध किया गया होगा। पहले मतलब कुछ ऐसी कथाएं थीं, जातक कथाएं जो मौखिक गाई जाती थीं।
फिर इन कथाओं को लिपिबद्ध किया गया, यानी लिखा गया। जातक कथाएँ पहली से शताब्दी ईसा के मध्य में क्या थी? पाली भाषा में लिखी गई थी। <clears throat> अंग देखिए, गंध गंध तिंतु जातक तिंदु जातक नामक एक कहानी में बताया गया कि ये कुटिल राजा की प्रजा किस प्रकार से दुखी रहती है। इस जातक कथा में बताया गया। इन लोगों में वृद्ध महिलाएँ, पुरुष, किसान, पशुपालक, ग्रामीण बालक और यहाँ तक कि जानवर भी शामिल हैं। सब लोग कितने दुखी रहते थे राजा से। जब राजा अपनी पहचान बदलकर प्रजा के बीच में यह पता लगाने लगाने गया तो लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं, तो एक एक कर सबने अपने दुखों के लिए राजा को भला बुरा कहा। उनकी शिकायत थी कि रात में डकैत उन पर हमला करते हैं तो दिन में कर इकट्ठा करने वाले अधिकारी। ऐसी परिस्थिति से बचने के लिए लोग अपने अपने गाँव छोड़कर जंगल में बस गए। जैसा कि इस कथा से पता चलता है कि राजा और प्रजा, विशेषकर ग्रामीण प्रजा के बीच संबंध तनावपूर्ण रहते थे। राजा प्रजा के बीच अच्छे संबंध नहीं थे, क्योंकि शासक अपने राजकोष को भरने के लिए बड़े बड़े कर की मांग करते थे। इतना कर ले लेते थे, पचास पचास परसेंट कर। इंसान सौ रुपये कमाता है दिन में तो उसको पचास रुपये राजा को देना पड़ेंगे कर के रूप में, वो भी फालतू का कर, कोई उसका सेंस नहीं है कर का। जैसे किसान खासतौर पर शस्त्र सत्र हो गए थे, यानी बिल्कुल एकदम पष्ट पर गए थे। इस जातक कथा से पता चलता है कि इस संकट से बचने का एक उपाय जंगल की ओर भाग जाना होता था। इस बीच करों की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए किसानों ने उपज बढ़ाने के और उपाय ढूँढने शुरू किए। देखना इसमें क्या है कि जैसे किसान क्या करेंगे, उनका उपज बढ़ा ली। कभी कभी कर इनका ऐसा लगता था कि जितना आपकी, जितनी आपकी खेती होगी, जितना आप कमाएँगे, उस समय आपको पचास परसेंट देना पड़ेगा। तो आप कितना भी कोशिश कर लें कमाने की, कितनी भी कोशिश कर लें खेती पाती अच्छी करने की, कितनी भी कोशिश कर लें कि ज़मीन अच्छी उपजाऊ हो जाए, आपको तो राजा को पचास परसेंट देना है, आपके पास बचेगा ही क्या। ऐसा होता था। उपज बढ़ाने के तरीके क्या थे? उपज बढ़ाने का एक तरीका एक तरीका हल का प्रचलन था। क्या था? हल का प्रचलन था, जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में गंगा और कावेरी घाटियों के उर्वर कछारी कच्छारी क्षेत्र में फैल गया था। जिन क्षेत्रों में भारी वर्षा होती थी वहाँ लोहे के फाल वाले हलों के माध्यम से उर्वर भूमि की जुताई की जाती थी। इसके अलावा गंगा की घाटी में धान की रोपाई की वजह से उपज में भारी वृद्धि हुई, है ना। पहले धान क्या किया जाता था, धान को ऐसे ही बो दिया जाता था। फिर धान को रोपना शुरू किया तो रोपने से धान और ज़्यादा होगा, उपज बढ़ी। हालाँकि किसान को इसके लिए कमर तोड़ मेहनत करनी पड़ती थी। देखिए, अगर आप एक खेत में ऐसी ही धान का छिड़काव कर दें तो आपको मेहनत नहीं लगेगी, लेकिन आप पहले धान का छिड़काव करें, फिर उसकी पौध को एक एक निकालें, अरे बात समझ में, फिर उसको जाके पानी भरे हुए खेत में एक एक करके उस धान को रोप दें, तो इसमें कितनी मेहनत लगेगी, दोनों में बहुत अंतर है, है ना। तो कमर तोड़ मेहनत करनी पड़ती थी। यद्यपि लोहे के फाल वाले हल की वजह से फसलों की उपज बढ़ने लगी, लेकिन ऐसे हलों का उपयोग महाद्वीप के कुछ ही हिस्सों में कुछ ही हिस्से में सीमित था। पंजाब और राजस्थान जैसी अर्धशुष्क ज़मीन वाले क्षेत्रों में लोहे के फाल वाले हल का प्रयोग बीसवीं सदी में शुरू हुआ। जो किसान उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर और मध्य पर्वतीय क्षेत्रों में रहते थे, उन्होंने खेती के लिए कुदाल का उपयोग किया, जो ऐसे इलाके के लिए कहीं अधिक उपयोगी था। उपज बढ़ाने का एक और तरीका कुओं, तालाबों और कहीं कहीं नहरों के माध्यम से सिंचाई करना था। व्यक्तिगत लोगों और कृषक समुदायों से मिलकर सिंचाई के साधन निर्मित किए गए। व्यक्तिगत तौर पर तालाबों, कुओं, नहरों जैसे सिंचाई साधन निर्मित करने वाले लोग प्राय राजा या प्रभावशाली लोग थे। बड़े बड़े लोग ही अपना व्यक्तिगत काम कर पाते थे, जिन्होंने अपने इन कामों का अभिलेख, अभिलेखों में भी लिखवाया हुआ है। ग्रामीण समाज में विभिन्नताएँ। चलिए देखिए, ग्रामीण समाज में विभिन्नताएँ कैसी थी। यद्यपि खेती की इन नई तकनीकों से उपज तो बढ़ी, लेकिन इसके लाभ समान नहीं थे। इस बात के प्रमाण मिलते हैं कि खेती से जुड़े लोगों में उत्तरोत्तर भेद बढ़ता जा रहा था। कहानियों में, विशेषकर बौद्ध कथाओं में, भूमिहीन खेतिहर श्रमिकों, छोटे किसानों और बड़े बड़े जमींदारों का उल्लेख मिलता है। पाली भाषा में गहपति का प्रयोग छोटे किसानों और जमींदारों के लिए किया जाता था। बड़े बड़े जमींदार और ग्राम प्रधान शक्तिशाली माने जाते थे, जो प्राय किसानों पर नियंत्रण रखते थे। ये रहती थी चीज़ें। ग्राम प्रधान का पद प्राय वंशानुगत होता था। प्रारंभिक तमिल संगम साहित्य में ही गाँव में रहने वाले विभिन्न वर्गों के लोगों का उल्लेख किया गया, जैसे कि बेल्लालर या बड़े जमींदार। याद रखने का, याद रखिएगा, बेल्लालर किसे बोला जाता था? बड़े जमींदारों को। हलवाहा, उलबर और दास अड़िमई। यह संभव है कि वर्गों की यह विभिन्नता भूमि के स्वामित्व, श्रम और नई प्रौद्योगिकी के उपयोग पर आधारित थी। मतलब जिसके पास ज़्यादा ज़मीन है उसको कोई नाम दिया जाता था, जिसके पास कम ज़मीन है उसको कुछ नाम दिया जाता था, जो मजदूरी करता है उसको कुछ नाम दिया जाता था। ऐसी परिस्थिति में भूमि का स्वामित्व महत्वपूर्ण हो गया, जिसकी चर्चा प्रायः विधि ग्रंथों में ही की जाती थी। सीमाओं का महत्व, इसको देख लेना। चलिए आगे देखिए, गहपति गहपति किसको किया जाता था, किसको बोला जाता था? गहपति घर का मुखिया होता था। गह मतलब तो ग्रह हो गया ना, ग्रह का मुखिया गहपति है ना, जैसे राष्ट्रपति राष्ट्र का मुखिया। और घर में रहने वाली महिलाओं, बच्चों, नौकरों और दासों पर नियंत्रण रहता था इसका गहपति का। घर से जुड़ी जुड़े भूमि, जानवर और अन्य सभी वस्तुओं का वह मालिक होता था। सभी कभी कभी इस शब्द का प्रयोग नगरों में रहने वाले संभ्रांत व्यक्तियों और व्यापारियों के लिए भी होता था, गहपति बोल देते थे। एक छोटे गांव का जीवन पढ़ लेते हैं। ये कहानी लिखी हुई होती है बॉक्स में, इसको आप खुद पढ़ना। हर्षचरित्र की कहानी लिखी हुई है, इसको पढ़ लेना, है ना। चलिए अब इसको देखते हैं।
भूमिदान और नए संभ्रांत ग्रामीण। ईस्वी की आरंभिक शताब्दी से ही भूमिदान के प्रमाण हमको मिलते हैं। इसमें से कई का उल्लेख अभिलेखों से मिलता है। इनमें से कुछ अभिलेख पत्थरों पर लिखे गए थे, लेकिन अधिकांश ताम्र पत्रों पर खुदे होते थे, जिन्हें संभवतः उन लोगों को प्रमाण रूप में दिया जाता था जो भूमिदान लेते थे। भूमिदान के जो प्रमाण मिले हैं वे साधारण तौर पर धार्मिक संस्थाओं या ब्राह्मणों को दिए गए हैं। अधिकांश अभिलेख संस्कृत में थे। विशेषकर सातवीं शताब्दी के बाद के अभिलेखों के कुछ अंश संस्कृत में हैं और कुछ तमिल और तेलुगु जैसी स्थानीय भाषाओं में हैं। आइए एक ऐसे अभिलेख पर ध्यान से विचार करें, देख लेते हैं। प्रभावती गुप्त आरंभिक भारत के एक सबसे महत्वपूर्ण शासक चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी। क्या थी? ये चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी प्रभावती। उसका विवाह दक्कन पठार के वाकाटक परिवार में हुआ था, जो एक महत्वपूर्ण शासक वंश था। वाकाटक के बारे में आगे पढ़ेंगे साउथ में। संस्कृत धर्म शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को भूमि जैसी संपत्ति पर स्वतंत्र अधिकार नहीं थे। जैसे भूमि की संपत्ति है तो जैसे एक पिता के नाम है तो उसके बाद उसके पुत्र के नाम आएगी, पुत्री के नाम नहीं आएगी, उसकी पत्नी के नाम नहीं होती थी। <clears throat> लेकिन अब एक अभिलेख से पता चलता है कि प्रभावती भूमि की स्वामी थी और उनके उनके, उनसे दान भी किया था और उसने दान भी किया था। किसने? प्रभावती ने। इसका एक कारण, इस चंद्रगुप्त की पुत्री नहीं थी बल्कि चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी, याद रखना इस चीज को। इसका एक कारण यह हो सकता है क्योंकि वह एक नारी, रानी आरंभिक भारतीय इतिहास की ज्ञात कुछ रानियों में से एक है, एक रानी थी और इसलिए उनका यह उदाहरण एक बिरला ही रहा हो। यह भी संभव है कि धर्मशास्त्रों को हर स्थान पर समान रूप से लागू नहीं किया जाता हो। अभिलेख से हमें ग्रामीण प्रजा का भी पता चलता है। इनमें ब्राह्मण, किसान तथा अन्य प्रकार के वर्ग शामिल थे जो शासकों या उनके प्रतिनिधियों को कई प्रकार की वस्तुएँ प्रदान करते थे। अभिलेख के अनुसार इन लोगों को गाँव के नए प्रधान की आज्ञाओं का पालन करना पड़ता था <clears throat> और संभवतः अपने भुगतान उसे ही देने पड़ते थे, कर भी देने पड़ते थे। इस प्रकार भूमिदान अभिलेख देश के कई हिस्सों में प्राप्त मिले। मतलब काफ़ी ऐसे अभिलेख हैं जिन्होंने भूमिदान के बारे में लिखा हुआ है। क्षेत्रों में दान दी, दान में दी गई भूमि की माप में अंतर, कहीं कहीं छोटे छोटे टुकड़े दान किए गए तो कहीं कहीं बड़े बड़े क्षेत्र दान कर दिए गए। अब जिसको जैसा बन पड़े, कोई दस रुपये मंदिर में चढ़ा के आ जाता है तो कोई हज़ार रुपये चढ़ा के आ जाता है। साथ ही भूमिदान में दान प्राप्त करने वाले लोगों के अधिकारों में भी क्षेत्रीय परिवर्तन मिलते हैं। इतिहासकारों में भूमिदान का प्रभाव एक गर्म वाद विवाद का विषय बना हुआ है। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि भूमिदान शासक वंश द्वारा कृषि को नए क्षेत्रों में प्रोत्साहित करने की एक रणनीति थी, जबकि कुछ का कहना है कि भूमिदान से दुर्बल होते राजनीतिक प्रभुत्व का संकेत मिलता है। अब हमें नहीं पता ना कि वो राजा क्यों जो है भूमिदान करता था, किस आशय से। तो इतिहासकारों ने तो बस अनुमान लगाया हुआ है कि हो सकता है इसके लिए करता हो सकता है इसके लिए करता हो। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि भूमिदान शासक वंश द्वारा कृषि को नए क्षेत्र में प्रोत्साहित करने की एक रणनीति थी, जबकि कुछ का कहना है कि भूमिदान से दुर्बल होते राजनीतिक प्रभुत्व का संकेत मिलता है, अर्थात राजा का शासन सामंतों पर दुर्बल होने लगा तो उन्होंने भूमिदान के माध्यम से अपने समर्थक जुटाने प्रारंभ कर दिए। खरीदने मतलब पैसा दे दे के खरीदना होता है ना, वही चीज़। उनका यह भी मानना है कि राजा स्वयं को उत्कृष्ट स्तर के मानव के मानव के रूप में प्रदर्शित करता था। उत्कृष्ट मानव अच्छा मानव, जैसे कि पिछले अंश मतलब एक अच्छा एक उदारवादी मानव तो इसके कारण हम भूमि दान देने के हमारे पास भूमि है, हमने भूमि दान दे दी। उनका नियंत्रण ढीला होता जा रहा है, इसलिए वे अपनी शक्ति का आडंबर प्रस्तुत करना चाहते हैं। तो अपनी अपनी हो सकता अपनी अपने तरीके, अपने अपने सोच विचार, क्यों भूमिदान की जाती थी ये चीज़ नहीं पता। अग्रहार उस भूभाग को कहा जा कहते थे जो ब्राह्मणों को दान दिया जाता था। ब्राह्मणों से भूमि कर या अन्य प्रकार के कर नहीं वसूले जाते थे। ब्राह्मणों को स्वयं स्थानीय लोगों से कर वसूलने का अधिकार था। ये था। प्रभावती गुप्त और दंगुन गांव, इस चीज़ को पढ़ लेना। प्रभावती की कहानी और इसने जो भी भूमि दान दी थी दंगुन गांव को लिखा, वो चीज़ आपकी लिखी हुई है, पढ़ लेना इसको। भूमिदान के प्रचलन से राज्य तथा किसानों के राज्य तथा किसानों के बीच संबंध की झांकी मिलती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जिन पर अधिकारियों या सामंतों का नियंत्रण नहीं था, जैसे कि पशुपालक, संग्राहक, शिकारी, मछुआरे, शिल्पकार यानी घुमक्कड़ तथा लगभग एक ही स्थान पर रहने वाले शिल्पकार, ये जो थे। मछुआरे भी एक स्थान पर रहते थे, पशुपालक भी एक स्थान पर रहते थे और जगह जगह घूमकर खेती करने वाले लोग, घुमंतु खेती, घुमंतु घुमंतु लोग। सामान्यतः ऐसे लोग अपने जीवन और आदान प्रदान के वितरण नहीं रखते थे। इन ये लोग थोड़ी ना लिख के रखते थे कि भाई हमने ये खाया शाम को, ये बनाया है ना, कि अब हम लोग ये काम करेंगे। इनके पास कुछ नहीं रहता था। नगर और व्यापार, व्यापार कैसा होता था उस समय पर नगरों में, देखिए। आइए नए नगर के बारे में देखिए। आइए उन नगरों की बात करें जिनका विकास लगभग छठी शताब्दी ईसा पूर्व में उपमहाद्वीप के विभिन्न क्षेत्रों में हुआ, जैसा कि हमने पढ़ा है। इनमें से अधिकांश नगर महाजनपदों की राजधानियां थीं। प्रायः सभी नगर संचार मार्गों के किनारे बसे हुए थे। पाटलिपुत्र जैसे कुछ नगर नदी मार्ग के किनारे बसे हुए थे। उज्जैनी जैसे अन्य नगर भूतल मार्गों भूतल मार्गों के किनारे बसे हुए थे। इसके अलावा पुहार जैसे नगर समुद्र तट पर बसे हुए थे, जहाँ से समुद्र मार्ग प्रारंभ हुए। मथुरा जैसे अनेक शहर व्यावसायिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक गतिविधियों के जीवंत केंद्र थे। गतिविधियों <laughs> गतिविधियों के जीवन केंद्र थे, जीवंत केंद्र। चलिए देखिए, नगरीय जनसंख्या कैसी थी। संभ्रांत वर्ग और शिल्पकार वहाँ रहते थे। देखिए, हमने पढ़ा है कि शासक वर्ग और राजा किलेबंद नगरों में रहते थे। यद्यपि इनमें से अधिकांश स्थलों पर व्यापक रूप से खुदाई करना संभव नहीं है, क्योंकि आज भी इन क्षेत्रों में लोग रहते हैं। जैसे हड़प्पा शहरों से अगर बात करें अलग आप तो लेकिन फिर भी यहाँ से विभिन्न प्रकार के पुरावशेष प्राप्त हुए हैं। इनमें उत्कृष्ट श्रेणी के मिट्टी के कटोरे मिले हुए हैं, थालियाँ मिली हुई हैं, जिन पर चमकदार कड़ई, कलई बनी हुई है, कलई चढ़ाई गई है चमकदार कलर। इन्हें उत्तरी कृष्ण मार्जित पात्र कहा जाता है। संभवतः इनका उपयोग अमीर लोग किया करते थे। साथ ही सोने, चांदी, कांच, तांबे, दांत, हाथी दांत, शीशे जैसे तरह तरह के पदार्थों के बने गहने, उपकरण, हथियार, बर्तन, सीप और पक्की मिट्टी मिली हुई है यहाँ पे इन लोगों को। द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व आते आते कई नगरों में छोटे दानात्मक अभिलेख प्राप्त होते हैं। इनमें दाता के नाम के साथ साथ प्राय <clears throat> उसके व्यवसाय का भी उल्लेख होता है। इनमें नगरों में रहने वाले धोबी, इधर पर देखिए नक्शा दिया हुआ है कि चोल कहाँ थे, पांडे कहाँ थे, चोल, चेर, पांडे यहाँ पे थे, सातवाहन यहाँ पे थे, बाकाटक यहाँ पे मिलेंगे, शक आपको इधर, तो ये सब दिए हुए हैं। गुप्त वंश आपको इस साइड मिलेगा, उत्तरी साइड कुषाण यहाँ पे मिलेगा। कहाँ थे हम लोग, कहाँ थे हम लोग? इनमें नगरों में रहने वाले धोबी, बुनकर, लिपिक, बड़ाई, कुम्हार, सुनकार, लोहकार, अधिकारी, धार्मिक गुरु, व्यापारी व्यापारी राजाओं के बारे में विवरण लिखे होते हैं। कभी कभी उत्पादकों और व्यापारियों के संघ का भी उल्लेख मिलता है, जिन्हें श्रेणी कहा जाता है। ये श्रेणियाँ संभवतः पहले कच्चे माल का खरीदार खरीदती थीं, फिर उनसे सामान तैयार कर बाजार में बेच दिया जाता था। यह संभव है कि शिल्पकारों ने नगर में रहने वाले संभ्रांत लोगों की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए कई प्रकार के लोह उपकरणों का प्रयोग किया हो। अंगदी उपमहाद्वीप और उसके बाहर का व्यापार। छठी शताब्दी ईसा पूर्व से ही उपमहाद्वीप में नदी मार्गों और भूमार्गों का मानो जाल सा बिछ गया था और कई दिशाओं में फैल गया था। मध्य एशिया और उससे भी आगे तक भूमार्ग थे। समुद्र तट पर बने कई बंदरगाहों से जलमार्ग अरब सागर से होते हुए उत्तरी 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 अफ्रीका, पश्चिमी एशिया तक फैल गया और बंगाल की खाड़ी से यह मार्ग चीन और दक्षिण पूर्व एशिया तक फैल गया। अब ये चीज़ें आपको मार्ग कब समझ में आएगा? जब आपको थोड़ी मैपिंग आती हो। और मैपिंग आपको कब आएगी? जब आप भूगोल पढ़ के आएंगे, सीधी सी बात है, है ना। शासकों ने प्रायः इन मार्गों पर नियंत्रण करने की कोशिश की और संभवतः वे इन मार्गों पर व्यापारियों की सुरक्षा के लिए उनसे बदले धन लेते थे। मतलब <clears throat> शासक इन मार्गों पर व्यापारियों की रक्षा करते थे, मतलब लूट खरोच से, और उससे क्या होता था, फिर वो व्यापारियों से उधर से टैक्स वसूलते थे, कर, टूल टैक्स। अब यहाँ पे भी तो लेते हैं, आज के ज़माने में भी तो लेते हैं। मालाबार तट आधुनिक केरल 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 में है, पूछा जाता है एग्जाम में। ये बॉक्स पढ़ लेना कि मालाबार तट से किस किस चीज़ का जो है व्यापार होता था।
इन मार्गों पर चलने वाले व्यापारियों में पैदल फेरी लगाने वाले व्यापारी तथा बैलगाड़ी और घोड़े खच्चरों जैसे जानवरों के दल के साथ चलने वाले व्यापारी होते थे। साथ ही समुद्री मार्ग से भी लोग यात्रा करते थे, जो खतरनाक तो होते ही थे। समुद्री मार्ग में लुटेरे मिल जाते थे आपको, आप कुछ नहीं कर पाएँगे, बीच समुद्र में क्या कर लेंगे, लेकिन बहुत लाभदायक भी होती थी। समुद्री मार्ग आपको सस्ता पड़ जाता था, जल्दी पहुँच जाते थे आप लोग, है ना। तमिल भाषा में, तमिल भाषा में मसत थुबन और प्राकृत भाषा में सत्यवाह और सिट्टी के नाम से प्रसिद्ध सफल व्यापारी बड़े धनी हो जाते थे। नमक, अनाज, कपड़ा, धातु और उससे निर्मित उत्पाद, पत्थर, लकड़ी, जड़ी बूटी जैसे अनेक प्रकार के सामान एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाए जाते थे। रोमन साम्राज्य में काली मिर्च जैसे मसालों तथा कपड़ों व जड़ी बूटियों की भारी मांग थी। इन सभी वस्तुओं को अरब सागर के रास्ते भूमध्य क्षेत्र तक पहुंचाया जाता था। सिक्के और राजा। <clears throat> व्यापार के लिए सिक्के के प्रचलन से विनिमय कुछ हद तक आसान हो गया था। चांदी और तांबे के आहत सिक्के छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मिले। सबसे पहले ढाले गए और प्रयोग में लाए गए। छठी शताब्दी पर, छठी शताब्दी ईसा पूर्व क्या हुआ, सिक्के ढाले गए सर्वप्रथम। पूरे उपमहाद्वीप में खुदाई के दौरान इस प्रकार के सिक्के मिले हुए। मुद्रा शास्त्रियों ने इनका और अन्य, इनका और अन्य सिक्कों का अध्ययन करके उनके वाणिज्यिक प्रयोग के संभावित क्षेत्रों का पता लगाया है। मतलब पता लगाया है कि ये सिक्के कहाँ कहाँ चलते थे। आहत सिक्के पर बने प्रतीकों और उन विशेष मौर्य वंश जैसे राजवंशों के प्रतीकों से मिलकर पहचान करने की कोशिश की गई है कि पता चला है कि इन सिक्कों को राजाओं ने जारी किया था। राजा ही जारी करते होंगे, आज सरकार ही तो जारी करती है नोट, सिक्के। ऐसे कोई तो घर पर बना नहीं सकता, कोई तो टकसाल रख नहीं सकता, है ना। यह भी संभव है कि व्यापारियों, धनपतियों और नागरिकों ने इन, इस प्रकार के कुछ सिक्के जारी किए हों। शासकों की प्रतिमा और नाम के साथ सबसे पहले सिक्के हिंद यूनानी शासकों ने जारी किए थे, जिन्होंने द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व में उपमहाद्वीप के उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र पर नियंत्रण स्थापित किया था। हालाँकि सोने के सिक्के बड़े पैमाने पर प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में कुषाण राजाओं ने किए। पूछा जाता है एग्जाम में कि सोने के सबसे ज़्यादा सिक्के किसने जारी किए, तो कुषाण राजाओं ने। इनके आकार और वजन तत्कालीन रोमन सम्राटों सम्राटों और ईरान के पार्थियन शासकों द्वारा जारी सिक्कों से बिल्कुल समान थे। उत्तर और मध्य भारत के कई पुरा स्थलों पर ऐसे सिक्के मिले हुए हैं। सोने के सिक्कों के व्यापक प्रयोग से संकेत मिलते हैं कि बहुमूल्य वस्तुओं और भारी मात्रा में वस्तुओं का विनिमय किया जाता था। इसके अलावा दक्षिण भारत में अनेक पुरा स्थलों में बड़ी संख्या में रोमन सिक्के मिली हुए हैं, यानी दक्षिण भारत का रोमन से व्यापार होता था, जिससे यह स्पष्ट होता है कि व्यापारिक तंत्र राजनीतिक सीमाओं से बंधा नहीं था। इसको पढ़ लेना, ये, ये दिया हुआ है। पेरिप्लस यूनानी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ समुद्री यात्रा है, और एरिथ्रियन यूनानी भाषा में लाल सागर को कहते थे। एरिथ्रियन यूनानी भाषा में लाल सागर। आज आप मैप में देखेंगे तो आपको लाल सागर दिख जाएगा बढ़िया सा। चलिए आगे देखिएगा, ये आपका हो गया।
आगे देखिए, क्योंकि दक्षिण भारत में रोमन साम्राज्य के अंतर्गत न होते हुए भी व्यापारिक दृष्टि से रोमन साम्राज्य से संबंधित था। रोमन साम्राज्य दक्षिण में नहीं था, लेकिन व्यापार हमारा दक्षिण, दक्षिण का व्यापार रोमन साम्राज्य से होता था। पंजाब और हरियाणा जैसे क्षेत्रों के योधे यानी प्रथम शताब्दी ईस्वी पूर्व कबायली गणराज्यों ने भी सिक्के जारी किए। पंजाब और हरियाणा में योधे और कबाय कबायली गणराज्य थे। पुराविदों को योधे शासकों द्वारा जारी तांबे के सिक्के हजारों की संख्या में मिले हैं, जिनसे योधेयों की व्यापार में रुचि और सहभागिता परिलक्षित होती है। सोने के सबसे सोने के सबसे भव्य सिक्कों में से कुछ गुप्त शासकों ने जारी किए थे। तो अभी आपने देखा कि गुप्त शासकों ने सिक्के जारी किए, है ना, कुषाणों ने किए। इसके बाद बात करें तो मौर्य वंश ने भी सिक्के जारी किए थे। तो जब एग्जाम में जैसे क्वेश्चन बनता है तो क्या बनता है कि सर्वाधिक सिक्के किस किस राजवंश में चले थे? सर्वाधिक मतलब सिक्के की बात करें, धातु की बात नहीं की है कि वो सोने के थे कि तांबे के थे कि कांसे के थे, कोई नहीं। सिर्फ आपको बात करनी है कि सर्वाधिक सिक्के किस राजवंश के द्वारा चलाए गए थे। तो सर्वाधिक सिक्के मौर्यों ने चलाए थे, जिसमें सीसा, टिन, तांबा, चांदी, सोने सब किसी के सिक्के थे, सर्वाधिक सिक्के चले थे। और अब आपसे पूछे सर्वाधिक शुद्ध, अब इसके बाद पूछता है सोने के सर्वाधिक शुद्ध, मतलब जो सिक्के चले थे उसमें सर्वाधिक सोना, चौबीस कैरेट का आपका सोना होता है, तो सबसे ज्यादा शुद्ध सोना किस शासनकाल में चलाया गया था सिक्कों में? तो वो था आपका कुषाण। और अगर आपसे पूछे तो सबसे ज्यादा स्वर्ण सिक्के किस राजवंश ने चलाए थे, तो वो था आपका गुप्त। ठीक है, लेकिन ये शुद्ध नहीं थे, इसमें जो सोना था वो मिलावट वाला सोना था। तो सर्वाधिक सिक्के मौर्य वंश ने चलाए थे और सर्वाधिक सोने के, सॉरी, सर्वाधिक शुद्ध सोने का सिक्का, मतलब शुद्ध सोने का सिक्का किसने चलाया था, तो वो कुषाणों ने चलाया था। लेकिन अगर बात करें सर्वाधिक सोने का सिक्का किसने चलाया था, तो वो गुप्त का था, लेकिन शुद्ध सोना उसमें नहीं था। आई बात समझ में? ये तीन इसमें आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें रही हैं। इन सिक्कों के माध्यम, इन सिक्कों के माध्यम से दूर देशों से व्यापार विनिमय करने में आसानी होती थी, जिससे शासकों को भी लाभ होता था। आगे देखिए, छठी शताब्दी ईसा पूर्व से सोने के सिक्के मिलने कम हो गए। क्या इससे यह संकेत मिलता है कि उस काल में कुछ आर्थिक संकट पैदा हो गए थे? हो सकता है। इतिहासकारों ने इसे लेकर मतभेद है। कुछ का कहना है रोमन साम्राज्य के पतन के बाद दूर बरपी दूरवर्ती व्यापार में कमी आई होगी, रोमन साम्राज्य नष्ट हो गया, जिससे उन राज्यों, समुदायों और क्षेत्रों की संपन्नता पर असर पड़ा जिन्हें दूरवर्ती व्यापार से लाभ मिलता था, तो इसके कारण सिक्के इनको मिलना कम हो गए। अन्य का कहना है कि इस काल में नए नगरों और व्यापार के नवीन तंत्रों का उदय होने लगा था। उनका यह भी कहना है कि यद्यपि इस काल के सोने के सिक्कों का मिलना तो कम हो गया, लेकिन अभिलेखों और ग्रंथों में सिक्कों का उल्लेख होता रहा है।
अंग देखिए, क्या इसका अर्थ यह हो सकता है कि सिक्के इसलिए कम मिलते थे क्योंकि वे प्रचलन में थे और उनकी किसी से किसी ने संग्रह करके नहीं रखा था? कुछ भी हो सकता है, हमें क्या पता, हम थोड़ा ना वहाँ उपलब्ध थे, हमें तो जो लिखित साक्ष्य मिले हुए हैं उसके अनुसार हम चीज़ें बोल रहे हैं। ये देखिए सिक्के इस प्रकार से बनाए जाते थे। ये आहत सिक्के, एक योद्धे का सिक्का, आहत शब्द से ये स्पष्ट होता है कि इन सिक्कों पर प्रतीकों को आहत किया जाता था, ऐसे थप्पा टाइप का लगा रहता था। ये देखिए, ये गुप्त का सिक्का है, गुप्तों का है, सोने के सिक्के चलाए थे लेकिन नकली सोना था, शुद्ध नहीं था सोना। चलिए देखिए आगे, मूल बातें क्या हैं, अभिलेखों का अर्थ कैसे निकाला जाता है। अभी तक हम यह बातों के अलावा अभिलेखों के अंशों के बारे में अध्ययन कर रहे हैं, लेकिन इतिहासकारों को यह कैसे पता चलता है कि अभिलेख पर क्या लिखा हुआ है? इतिहासकारों को कैसे पता चलता है? देखिए ये रहा अभिलेख, ये, ये, ये रहा अभिलेख, गजब का अशोक का अभिलेख दिखा हुआ है, है ना। इस प्रकार से लिखे जाते थे अभिलेख। ब्राह्मी लिपि का अध्ययन, ये अक्षर इन लोगों ने पढ़ लिए थे अशोक के समय की ब्राह्मी लिपि का। का ऐसे लिखा जाता था, चा ऐसे, डा दा मा रा, है ना, ऐसे लिखे जाते थे। ब्राह्मी लिपि का अध्ययन, आधुनिक भारतीय भाषाओं में प्रयुक्त लगभग सभी लिपियों का मूल मूल ब्राह्मी लिपि से है। ब्राह्मी लिपि का प्रयोग अशोक के अभिलेखों में किया गया है। अठारहवीं सदी से यूरोपीय विद्वानों ने भारतीय पंडितों की सहायता से आधुनिक बंगाली और देवनागरी लिपि में कई पांडुलिपियों का अध्ययन शुरू किया है और उनके अक्षरों की प्राचीन अक्षरों के नमूनों से तुलना की है, है ना। तो ये चीज़ रही है। अब देखिए आगे क्या है। प्रारंभिक अभिलेखों का अध्ययन करने वाले विद्वानों ने कई बार यह अनुमान लगाया है कि संस्कृत में लिखे हुए हैं, जबकि प्राचीनतम अभिलेख वस्तुतः प्राकृतिक में थे। फिर कई दशकों बाद अभिलेख अभिलेख वैज्ञानिकों के अथक परिश्रम के बाद जेम्स प्रिंसेप ने अशोककालीन ब्राह्मी लिपि का अध्ययन किया था उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ अड़तीस में। सबसे पहले अभिलेख पढ़े थे जेम्स प्रिंसेप ने इसके अशोक के। खरोष्ठी लिपि को कैसे पढ़ा जाता था? पश्चिमोत्तर के अभिलेखों में प्रयुक्त खरोष्ठी लिपि, पश्चिम में अधिकतर खरोष्ठी लिपि थी, है ना। पढ़े जाने की कहानी अलग है। इस क्षेत्र में शासन करने वाले हिंद यूनानी राजाओं द्वारा बनाए गए सिक्कों से जानकारी हासिल करने में आसानी हुई है। इन सिक्कों में राजाओं के नाम यूनानी और खरोष्ठी में लिखे हुए हैं। यूनानी भाषा पढ़ने वाले यूरोपीय विद्वानों ने अक्षरों का मेल कर लिया। उदाहरण के तौर पर दोनों लिपियों में अपोलोडोरस का नाम लिखने में एक ही प्रतीक अपोलो, मान लीजिए आ प्रयुक्त किया गया। चूँकि प्रिंसिप ने खरोष्ठी में लिखे अभिलेखों की भाषा की पहचान प्राकृतिक के रूप में की थी, इसलिए लंबे अभिलेखों को पढ़ना सरल हो गया था। खरोष्ठी लिपि और प्राकृतिक लिपि को जेम्स प्रिंसेप ने एक ही बताया। अभिलेख से प्राप्त ऐतिहासिक साक्ष्य क्या रहे?
इतिहासकारों एवं अभिलेख शास्त्रियों के काम करने के तरीकों का पता लगाने के लिए आइए अशोक के दो अभिलेखों को ध्यान से पढ़ें। ध्यान देने योग्य बात है कि अभिलेख स्रोत नंबर दस में देख लेंगे। अशोक अभिलेख में अशोक, अभिलेख में शासक अशोक का नाम नहीं लिखा हुआ है। अशोक नहीं लिखा हुआ है कहीं, जो हम अशोक बोलते हैं उसमें। उसमें अशोक द्वारा अपनाई गई उपाधियों का प्रयोग किया गया, जैसे कि देवान प्रिय अर्थात देवताओं का प्रिय। देवता का प्रिय किसे बोला जाता था, एग्ज़ाम में पूछता है। और पियदस्सी देखने में सुंदर था अशोक। अशोक नाम अन्य अभिलेखों में मिलता है जिसमें उसकी उपलब्धियाँ भी लिखी हुई हैं। इन अभिलेखों का परीक्षण करने के बाद अभिलेख शास्त्रियों ने पता लगाया है कि उसके विषय, शैली, भाषा और पुरालिपि विज्ञान सब में समानता है। अतः वे इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि इन अभिलेखों को एक ही शासक ने बनवाया था। सेम है तो सोचा एक ही शासक ने बनवाया, ऐसा है। आपने यह भी देखा होगा कि अशोक ने अपने अभिलेखों में कहा है कि उसने पहले के शासकों की रिपोर्ट एकत्र करने की व्यवस्था नहीं की थी। यदि अशोक से पहले के उपमहाद्वीपीय इतिहास पर विचार करें तो क्या आपको लगता है कि अशोक का यह वक्तव्य सही है? इतिहासकार को बार बार अभिलेखों में लिखे कथनों का परीक्षण करना पड़ता है ताकि यह पता चल जाता है कि उसमें क्या लिखा हुआ है और सत्य संभव है या अतिशयोक्ति है। कुछ कह नहीं सकते कि ये बात पूरी हंड्रेड परसेंट सत्य है या संभव, संभावना है या अतिशयोक्ति है कि मतलब ऐसे ही हवाबाजी वाली। क्या आपने ध्यान दिया कि कुछ शब्द ब्रैकेट में लिखे हैं, है ना? अभिलेख शास्त्री प्राय वाक्यों के अर्थ स्पष्ट करने के लिए ऐसा करते हैं। यह बड़े ध्यान से करना पड़ता है जिससे कि लेखक का मूल अर्थ बदल ना जाए। इतिहासकार को और भी परीक्षण करने पड़ते हैं। यदि राजा के आदेश यातायात मार्गों के किनारे और नगरों के पास प्राकृतिक पत्थरों पर उत्कीर्ण थे तो क्या वहाँ से आने जाने वाले लोग उन्हें पढ़ते थे? अधिकांश लोग प्रायः पढ़े लिखे नहीं थे। मेन दिक्कत तो यही थी ना कि आपने अभिलेख तो लिखवा दिया, अब उनको पढ़ने के लिए भी एक बंदा खड़ा कर किया जाता था ताकि वो जनता को समझाए, सुनाए। सबको पढ़ना आता ही नहीं था। क्या पाटलिपुत्र में प्रयुक्त प्राकृतिक उपमहाद्वीप में सभी स्थानों पर लोग समझते थे? क्या राजा के आदेशों का पालन किया जाता था? इन प्रश्नों के उत्तर पाना सदैव आसान नहीं है। हमें क्या पता ये चीज़ें, हमें तो जो लिखित मिल गया वो चीज़ हमने मान ली। इनमें से कुछ समस्याओं के प्रमाण हमें अशोक के अभिलेखों में मिलते हैं, जिसकी व्याख्या प्रायः अशोक की देवना दे सॉरी अशोक की वेदना के प्रतिबिंब के रूप में की जाती है। साथ ही यह युद्ध के प्रति उनकी मनोवृत्ति में परिवर्तन को दर्शाता है, जैसा कि हम आगे पढ़ेंगे। यदि हम अभिलेख के शाब्दिक अर्थ के परे सम, समझने का प्रयास करते हैं तो परिस्थिति और भी जटिल हो जाएगी।
यद्यपि अशोक के अभिलेख आधुनिक उड़ीसा से प्राप्त हुए हैं, लेकिन उनकी वेदना को परिलक्षित करने वाला अभिलेख वहाँ नहीं मिला हुआ है, अर्थात यह अभिलेख उस क्षेत्र में नहीं उपलब्ध है जिस पर विजय प्राप्त की गई थी। इसका हम क्या अर्थ लगाएँ? क्या राजा की नव विजय की वेदना उस क्षेत्र के लिए इतना दर्दनाक थी कि राजा इस मुद्दे पर कुछ कह ना सका? पता नहीं क्या है, क्या कह सकते हैं हम लोग। अभिलेख साक्ष्य की सीमा। अब आपको यह पता चल गया होगा कि अभिलेखों से प्राप्त जानकारी भी सीमा रहती थी, की सीमा रहती थी। कभी कभी इसकी तकनीकी सीमा रहती थी, होती थी। अक्षरों को हल्के ढंग से उत्कीर्ण किया जाता था, उन्हें पढ़ पाना मुश्किल होता है। साथ ही अभिलेख नष्ट भी हो जाते थे, टूट फूट जाते थे, जिनसे अक्षर लुप्त हो जाते थे। इसके अलावा अभिलेख के शब्दों के वास्तविक अर्थ के बारे में पूर्ण रूप से ज्ञान हो पाना सदैव सरल नहीं होता था, क्योंकि कुछ अर्थ किसी विशेष स्थान या समाज से संबंधित होता था। यदि आप अभिलेख के शोध पत्रों को पढ़ें तो आप पाएंगे कि विद्वान इनके पढ़ने की वैकल्पिक विधियों पर चर्चा करते रहते होंगे, करते रहते। मतलब सीधी सी बात है ना कि उसमें जो शब्द लिखे हुए हैं हमें क्या पता, आज हम ठीक है अनुमान लगा लेते हैं कि भाई ऐसा इन लोगों ने बना दिया तो इसको का पढ़ते होंगे, लेकिन हो सकता कोई और अर्थ हो तो वो तो पूरा अर्थ ही बदल जाएगा लाइन का। तो ये सब हो सकता वाली चीज़ें हैं। अशोक तो आया नहीं कि देखो भाई मैंने ये इस भाषा में चीज़ें लिखवाई हैं, ये लिखा हुआ है, कोई नहीं था, है ना। यद्यपि कई हजार अभिलेख प्राप्त हुए हैं, लेकिन सभी के अर्थ नहीं निकाले जा सकते या प्रकाशित किए गए हों या उनके अनुवाद किए गए हैं। इसके अतिरिक्त और अनेक अभिलेख रहे होंगे जो कालांतर में सुरक्षित नहीं बचे हैं, इसलिए जो अभिलेख अभी उपलब्ध हैं वह संभवतः कुल अभिलेखों के अंश मात्र हैं। इसके अतिरिक्त एक और मौलिक समस्या है, यह जरूरी नहीं है कि जिसे हम आज राजनीतिक और आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण मानते हैं उन्हें अभिलेखों में अंकित किया ही गया हो। उदाहरण के तौर पर खेती की दैनिक प्रक्रियाएं और रोजमर्रा की जिंदगी की सुख दुख का उल्लेख अभिलेखों में नहीं मिलता है, क्योंकि प्रायः अभिलेख बड़े और विशेष विशेष अवसरों का वर्णन करते हैं। इसके अलावा अभिलेख हमेशा उन्हीं उन्हीं व्यक्तियों के विचार व्यक्त करते हैं जो उन्हें बनवाते हैं, इसलिए इन अभिलेखों में व्यक्त विचारों की समीक्षा अन्य विचारों के परिप्रेक्ष्य में करनी होगी ताकि अपने अतीत का बेहतर ज्ञान हो। मतलब अभिलेख जैसे राजा ने लिखवाया तो उसमें पूरा का पूरा राजा का विचार लिखा होगा और किसी का विचार नहीं लिखा हुआ आपको मिल सकता है। क्यों मिलेगा भाई, राजा लिखवा रहा है तो राजा ही अपने विचार लिखवाएगा। चैप्टर आपका यहाँ पर समाप्त हो गया। क्वेश्चन आंसर करेंगे फुर्सत से। अब इसको और देख लीजिए कि कौन सी चीज़ कहाँ से कहाँ तक चली, ये काल समय लिखा हुआ है, पढ़ लेना इसको। मौर्य शासन, अशोक का शासन कब से कब तक रहा, मौर्य साम्राज्य का अंत, ये सब चीज़ें पढ़ लेना आप लोग। सिकंदर का आक्रमण, चंद्रगुप्त मौर्य का राजरोहण, कनिष्क राजरोहण, सातवाहन, शक, गुप्त वंश, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, कन्नौज के राजा हर्षवर्धन, अरबों की सिंध पर विजय। समय लिखा हुआ है, कभी कभी समय पूछ लेता है एग्जाम में, तो पढ़ लेना एक बार।
ये भी लिखा हुआ है, ये चीज़ें लिखी हुई हैं कि कब इन लोगों ने अभिलेखों का क्या किया। बंगाल एशियाटिक सोसाइटी का गठन कब हुआ, है ना। जेम्स प्रिंसेप द्वारा अशोक की ब्राह्मी लिपि का अर्थ उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ अड़तीस में निकाला इसने, है ना। तो चलिए चैप्टर आपका खत्म होता है, क्वेश्चन आंसर हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो में। चलिए मिलेंगे नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए JAY HIND JAY BHARAT.